असलाम लेकूल अब सबसे पहले एक मैं पतीला ले ली चूले को मैं जला ली थोड़ा यह गरम हो जाए आप इसमें पानी कुछ ना डाले दूद पानी कुछ नहीं देखें मैं सरीफ चीनी इसमें डाल दूँगी देखें चीनी क्रिमलाइज हो गया आप इसे चलाते रहेगा बिल्कुल लो अब ही वो गया अब मैं इसमें डूद एडर कर गए डूद आप फूल क्रीम लिजेगा तो ज्यादा अच्छा होगा ये देखें ये अच्छे से मिक्स हो गया अब मैं इसमें ये मैंगो कश्टर्ड पौडर इसमें आड़ कर गूंगे देखे ये हो गया इतना ही थिक चाहिए अब मैं चूले को बंद कर दूँगे देखे मैं चूले से इसे उतार ली अब इसे आप बिल्कुल ठंडा कर ले 5-10 मिनट वेट कर ले ये ठंडा चाहिए देखे एक मैं ग्राइंडर में इसे डाल दी ठंडा हो गया है ये अमूल का फ्रेश क्रीम है अगर आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो वो ले ले नहीं तो इसके जगा आप मलाई दूद से निकालते हैं ताजा हो तो वो भी ले सकते हैं अब में ये ड्राइफ रूट में से थोड़ा से इसमें डाल दवागे वर फिर आप मैं रखे लगा के मैं इसे ग्राइंड कर लोगें अ दिखी ये ग्राइंड हो गया अब मैं इसमें अगर आपके पास ब्लेंडर ओ तो इसमें कर लें आप इसे में हाफ इसमें डाल दी और फिर बीच में आप ठोड़ा ड्राइफ रूट डाल दें और यह कट किया हुआ मैंगो इसमें डाल देंगे और यह डैरी मिल्क इसमें क्रस्ट कर लें देखें इसे एक लियर में अच्छे से इस पर डाल दी और फिर यह जो बच्चा है इसको उपर आप अच्छे से डाल दें और फिर मैं यह इसको उपर मैंगो फैला दूँगी अच्छे से के अच्छे इना षें में इसकार टोल और शे बदान अच्छे सिक्ते कर देंदूँगी देखें यहीं पन्य ने पुगती हों अब मेरे पास फौइल पेपर नहीं है नहीं तो आप अगर आपके पास फौइल पेपर हो तो वह आप इसके ऊपर अच्छे से एसे बिल्कुल अच्छे सीसे कवर कर लिजेगा बिल्कुल इसमें एर नहीं जाना चाहिए और कम से कम इसे 12-13 गंटा इसे फ्रीजर में आप